नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो पे हम लोग फ्लैश ट्रेड एप्लीकेशन का टोटल graph analysis करने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का कमेंट था कि भाई एक ग्राफ के ऊपर वीडियो बनाओ कि हम लोग ग्राफ को प्रॉपर तरीके से एनालिसिस कैसे करें। ऑब्वियसली बात है गाइस कि अगर आप लोग ग्राफ को टोटल तरीके से एनालिसिस करना सीख जाओगे तो डेफिनेटली आप लोग बार बार जीतोगे। तो चलिए आज के इस वीडियो पे हम लोग यही बताने वाले हैं। तो चलिए गाइस आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो flesh trade एप्लीकेशन को जैसे ही आप लोग ओपन करेंगे तो ओपन करते ही आपके सामने बीटीसी यानी बिटकॉइन का ग्राफ चार्ट मूवमेंट करता हुआ नजर आ जाएगा। अब बेसिकली जितने भी थर्ड पार्टी ट्रेडिंग वाले एप्लीकेशंस रहते हैं वहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट बीटीसी ही चॉइस किया रहता है। अब हम लोग बेसिकली जो है बिटकॉइन का ही ग्राफ चार्ट टोटल तरीके से एनालिसिस करने वाले हैं। तो देखिए बीटीसी कॉइन जो होता है यहाँ पर बेसिकली बिटकॉइन के मार्केट पे लोगों के इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट के ऊपर डिपेंड रहता है। इन्वेस्टर अगर बढ़ेगा यानी ज़्यादा खरीदारी होगा तो मार्केट पे हम लोगों को इंक्रीज पॉइंट देखने को मिलेगा, यानी आप अपर सर्किट पे ज़्यादातर जाएगा, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा। अब मार्केट पे ज़्यादा अगर सेल होता है यानी ज़्यादा बेचा जाता है इस कॉइन को, तो यहाँ पर मार्केट पे हम लोग को डिक्रीज पॉइंट देखने को मिल जाता है, यानी डाउन की तरफ, तब मार्केट नीचे की तरफ आने लगता है। तो अभी अगर आप लोग देखेंगे तो सिंपल भाषा में अगर मैं बताऊं तो मार्केट अगर देखिए अभी जब ऊपर की तरफ जाएगा तो समझ लीजिएगा कि लोग यहाँ पर इस कॉइन को ज़्यादा से ज़्यादा खरीद रहे हैं। अब मार्केट अगर नीचे की तरफ जाता है तो ये समझ जाइएगा कि मार्केट पे यहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बेचा जा रहा है। तो बाय और सेल का मतलब आप लोग को पता चल गया। बाय का मतलब होता है खरीदना, सेल का मतलब होता है बेचना। अब यहाँ पर ये सिम ये चीज़ मैंने आप लोगों को इसलिए बताई कि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो एनालिसिस करने में। ओके, अब देखिए अगर हम लोग बात करें बीटीसी की मार्केट के ऊपर, तो मार्केट का आप लोगों को बीटीसी का ग्राफ चार्ट को अगर आप लोग टोटल तरीके से एनालिसिस करना चाहते हो तो मैं आप लोगों को अब कह दूं कि आप लोगों को पिछले का टू आवर्स का रिकॉर्ड देखना पड़ेगा, यानी पिछला दो घंटे का ग्राफ चार्ट आप लोगों को देखना पड़ेगा। उसके बाद ही आप लोग अच्छी तरीके से ग्राफ को एनालिसिस कर सकते हैं। तो देखिए बेसिकली इस एप्लीकेशन पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ फाइव मिनट का ही you know market देख सकते हैं, जैसे कि आप लोग देख पाओगे, उससे ज़्यादा देख नहीं सकते। लेकिन अगर आप लोग देखेंगे तो अदर्स एप्लीकेशन पे उससे ज़्यादा दिखाता है, लेकिन इस एप्लीकेशन पे हम लोग को देखने को नहीं मिलता है। अगर आपके पास कोई अलग थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से वहाँ पर आप लोग बीटीसी का कॉइन, बीटीसी का मार्केट देख सकते हैं। अब देखिए मैं बता दूं कि सभी जितना भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से सभी पे बीटीसी का जो मार्केट graph analysis जब हम लोग करते हैं वो सेम टू सेम रहता है। ये नहीं कि अलग एप्लीकेशन पे अलग ग्राफ चलेगा, अलग एप्लीकेशन पे अलग ग्राफ चलेगा, ऐसा नहीं है। जो बीटीसी का यानी बिटकॉइन का जो ग्राफ चार्ट होता है वो रैंडमली आता है और वो मार्केट के ऊपर डिपेंड होता है, जो कि हर एक एप्लीकेशन पे सेम ही दिखाएगा, क्योंकि बी टी का का मार्केट एक ही रहता है। ओके, तो जितना भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन पे आप लोग देखें तो सभी एक ही होगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर ग्राफ को एनालिसिस कैसे करें, सबसे पहले तो आप लोगों को पिछले का रिकॉर्ड देखना है टू आवर्स का। टू आवर्स का इसलिए मैं बता रहा हूँ कि टू आवर्स का ग्राफ ग्राफ चार्ट अगर आप लोग देखेंगे तो ही आपको पता चलेगा कि आगे अप अप पे जाएगा या फिर डाउन पे जाएगा। तो चलिए हम लोग क्रोम पे चलते हैं और उसके बाद आप लोग को टू आवर्स का जो है यहाँ पर दिखा देते हैं, दो घंटे का ग्राफ चार्ट दिखाते हैं। उसके बाद मैं आप लोग को लाइव ट्रेडिंग करके भी दिखाऊंगा। ओके, तो चलिए, तो देख सकते हैं यहाँ पर बीटीसी का ग्राफ चार्ट ओपन हो चुका है। अब बेसिकली जो है क्रोम पे क्रोम पे आप लोग सिर्फ और सिर्फ टू आवर्स का नहीं, आप लोग वन मंथ का भी, सिक्स मंथ का भी, वन टीडी का, वन जन वन वन ईयर का, फाइव ईयर का भी ग्राफ चार्ट आप लोग देख सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब मैं अगर आप लोग दिखाऊँ तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये जो ग्राफ है ये पूरा दिन का यानी वन डे का यहाँ पर ग्राफ चार्ट है। अब मैं फाइव डेज़ का अगर आप लोगों को दिखाऊँ तो फाइव डेज़ से आप लोग देख पाओगे मार्केट पे कितना ज़्यादा इंक्रीज पॉइंट देखने को मिलता है, कितना तेज़ी से बढ़ रहा है। अब आप लोग यहाँ पर जो है कैसे पता करेंगे कि आने आने वाले समय पे यहाँ पर अप पे जाएगा या फिर डाउन पे जाएगा। अब देखिए हम लोग अगर देखिए वन डे का यहाँ पर देख पाओगे कि मार्केट मार्केट यहाँ पर देख पाओगे इस पॉइंट ऑफ व्यू पे, इस पॉइंट ऑफ व्यू पे अगर आप लोग नोटिस करेंगे तो मार्केट टोटली अप पे, मतलब अप पे था। कितना समय पे था, पाँच बजकर देख पाओगे अप पे था, टोटली अपर सर्किट पे था। उसके बाद हम लोग को यहाँ पर डाउन सर्किट देखने को मिल गया, यानी यहाँ पर ज़्यादातर बेचा हो आ, मतलब ज़्यादा सेल हुआ है, इस वजह से यहाँ पर हम लोग को डाउन सर्किट देखने को मिलता है। यहाँ पर फिर से यहाँ पर अपर सर्किट देखने को मिल गया, यानी यानी यहाँ पर ज़बरदस्त यहाँ पर लोग यहाँ पर खरीदे हैं इस कॉइन को, ठीक है। अगर आप भी यहाँ पर बिटकॉइन को खरीदना चाहते हैं, यहाँ पर बेचना चाहते हैं, उसका भी कमीशन प्रॉफिट है। इस इन सारे एप्लीकेशन पे नहीं होता है, ये थर्ड पार्टी ट्रेडिंग वाले एप्लीकेशन पे नहीं होता है। ट्रेडिंग वाले एप्लीकेशन पे बेसिकली होता है अनुमान लगाना। हम लोग सिर्फ और सिर्फ अनुमान लगा के यहाँ पर एक जुआ की तरह खेलते हैं एंड अगर हम लोगों का अनुमान सही रहता है तो हम लोगों को कमीशन के तौर पर यहाँ पर प्रॉफिट मिलता है। लेकिन अगर आप लोग कोई अदर्स एप्लीकेशन की मैं बता दूँ कि आप लोग अगर कॉइन को खरीदना चाहते हैं एंड अच्छा खासा अर्निंग करना चाहते हैं, अब बेसिकली मैं बता दूं कि कॉइन अगर आप लोग मान लीजिए इस प्राइस पे खरीद चुके होंगे, यहाँ पर इस प्राइस पे अगर आप लोग खरीदे होंगे तो आपका मान लीजिए ये जो कॉइन है वन मंथ के बाद जो है बढ़ जाता है कॉइन का प्राइस, तो आपको भी वहाँ पर जितना पैसा बढ़ेगा उतना ही आपको प्रॉफिट मिलेगा, जो कि WazirX पे होता है। अगर आप लोग डिटेल में जानना चाहते हैं कैसे वहाँ पर प्रॉफिट निकाले तो उसका भी वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे चुका हूँ, वहाँ से जाकर आप लोग वीडियो को भी देख सकते हैं एंड अकाउंट भी ओपनिंग का लिंक मैंने दे दिया है, ठीक है। अब देखिए कि जब हाई जंप जाता है, बेसिकली बीटीसी का कॉइन की मैं बात करूँ तो यहाँ पर जब हाई जंप जाता है यानी जब इंक्रीज पॉइंट आता है, जब लोग ज़्यादा बाई करते हैं तो उस समय हम लोग को करेक्शन पे डाउन सर्किट देखने को मिल जाता है, लेकिन तुरंत ही नहीं होता है, अप्रॉक्स दो तीन मिनट के बाद होता है। मैं आप लोग को डिटेल में दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चलता हूँ अब एप्लीकेशन पे ग्राफ पे, यहाँ पर देख पाओगे फाइव मिनट का ग्राफ चार्ट है, यहाँ पर मैं दिखा दूँ तो देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मार्केट कैसा मूवमेंट कर रहा है, आप मतलब अभी ऊपर पे है तो ऑब्वियसली अभी थोड़ा सा हम लोग को डाउन सर्किट पे देखने को मिल सकता है। देखिए डाउन पे गया, ठीक है। तो जब मतलब ओवरली अप पे चला जाएगा, जैसे कि इस टॉप लेवल पे हुआ है, देखिए इस टॉप लेवल पे कैसा हुआ है कि अप पे चला गया था, ओके। अप पे जाने के बाद हम लोग को टोटली यहाँ पर डाउन देखने को मिल गया। क्यों? क्योंकि जब अप पे ज़्यादातर चला जाता है, मतलब जब हाई लेवल कर जाता है ना प्राइस, तब वहाँ पर क्या होता है कि जो लोग पहले इसको बाय किए थे, मतलब जो मान लीजिए जो यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ व्यू से बाय किए थे, मान लीजिए यहाँ पर देखिए इस पॉइंट ऑफ व्यू पे जो लोग बाय किए थे, तो यहाँ पर वो लोग यहाँ पर सेल नहीं किए थे, ठीक है, वो लोग बाय किए थे। तो नीचे जब डाउन पे गया तो बाय किए थे, तब यहाँ पर जो है जब हाई जंप किया तो इस पॉइंट ऑफ व्यू पे क्या हो गया कि उन लोगों का प्रॉफिट मार्जिन निकल गया। यानी यहाँ पर से इसका प्राइस था, देखिए मैं बता दूँ, सपोज यहाँ पर मान लीजिए इसका ये इस लेवल पे इस कॉइन का प्राइस था एक रुपये, ठीक है। अब इंक्रीज बढ़ा, यहाँ पर ग्रोथ लेवल आया, तो यहाँ पर क्या हुआ कि एक रुपये से यहाँ पर डेढ़ डेढ़ रुपये हो गया। तो जो लोग इस पॉइंट पे बाय किए थे, जो लोग एक रुपये बाय किए थे, यहाँ पर डेढ़ रुपये का प्रॉफिट दे रहा था उन लोगों को, ठीक है। तो वहाँ पर क्वांटिटी के हिसाब से लेते हैं, तो डेढ़ रुपये का प्रॉफिट दिया था, तो वो लोग क्या कि यहाँ पर एग्जिट हो गए, मतलब यहाँ पर बेच दिए, इस हाई लेवल पे यहाँ पर बेच दिए। तो बेचने के बाद उन लोग का कितना प्रॉफिट हो गया, पचास पैसे का प्रॉफिट हो गया। तो एक रुपये पे बाय करके, एक रुपये पे खरीदारी करके कॉइन को एक रुपये पे खरीदा, उसके बाद थोड़ा सा इंक्रीज आया तो यहाँ पर बेच दिया। बेसिकली बिटकॉइन के मार्केट ग्राफ में ऐसा ही होता है, ओके। तो जब बेच दिया तो हम लोग को यहाँ पर डाउन सर्किट देखने को मिल गया। तो जब ज़्यादा बेचीदारी होता है, यानी ज़्यादा बेचा जाता है कॉइन को, तो हम लोग को डाउन सर्किट देखने को मिल जाता है। और जब ज़्यादा खरीदारी होता है तो हम लोग को अपर सर्किट देखने को मिल जाता है, यानी ऊपर पे चला जाता है। तो ऐसा ही आप लोग को समझना है कि अगर मार्केट आधा घंटा से डाउन सर्किट पे चल रहा है तो आप लोगों को वहाँ पर मतलब डाउन सर्किट पे, अपर सर्किट पे नहीं लगाना है, मतलब अप के अप अप पे नहीं लगाना है, मतलब बाय पे नहीं लगाना है, आप लोगों को तब भी डाउन पे ही लगाना है। क्योंकि ओवरली बीटीसी की कॉइन की बात करें तो ओवरली जब डाउन की तरफ चलता है तो अप्रॉक्स हम लोग को ट्वेंटी मिनट या फिर पंद्रह मिनट इस तरह का हम लोग को जो है इस टाइम के अंदर जो है डाउन की तरफ ही चलता है। मतलब जिस तरह जल, अ, मतलब मान लीजिए ये जो बीटीसी कॉइन है अभी मतलब आधा घंटा से मान लीजिए डाउन की तरफ ही चल रहा है, ओके, तो अप्रॉक्स फोर्टी मिनट तक डाउन की तरफ ही चलेगा। अगर मान लीजिए ऊपर की तरफ चल रहा है आधा घंटा से, तो अप्रॉक्स हम लोग को फोर्टी मिनट तक जो ऊपर की तरफ चलेगा। ऐसा नहीं कि काफ़ी लोग ऐसा ही गलती कर देते हैं, जब डाउन की तरफ ओवरली चला जाता है तो क्या करते हैं वो लोग जो है अप पे लगा देता है, यानी बाई पे क्लिक करके बाई बिड लगा देता है। ऐसा नहीं करना है, वो डाउन की तरफ भी फिर से, फिर भी जाने वाला है, ओके। तो आप लोगों को तब पता चलेगा ये जब आप लोग पिछले का एक घंटे का ग्राफ चार्ट देख लोगे या फिर वॉच करोगे। काफ़ी लोग करते हैं कि यहाँ पर वॉच भी करते हैं ग्राफ, अगर आप लोग वॉच करते हैं तो भी आप लोग को अच्छा खासा यहाँ पर नॉलेज मिल जाएगा एंड यहाँ पर आप लोग को अच्छा खासा अर्निंग का एक एक्सपीरियंस भी हो जाएगा। क्योंकि जब अगर आप लोग ग्राफ को वॉच करोगे तो आप लोग को डेफिनेटली एक नॉलेज मिल जाएगा कि हाँ भाई किस मोमेंट पे यहाँ पर कैसा हम लोग को डाउन मिल रहा है, कैसा अप मिल रहा है। सपोज यहाँ पर देख पाओगे ये भी मार्केट पे हाई जंप किया है तो अभी डाउन जाएगा, ऑब्वियसली डाउन जाएगा, क्योंकि अभी देखिए प्रॉफिट मार्जिन उन लोगों को निकल गया तो देखिए देख पाओगे कि कैसे डाउन पे जा रहा है। लेकिन जो मिडिल पॉइंट होता है, जैसे कि आप लोग देख पाओगे ये जो मिडिल पॉइंट है, मिडिल पॉइंट पे कभी भी आप लोग को बीड नहीं लगाना है। मिडिल पॉइंट पे कंफ्यूजन ज़्यादा हो जाता है। ओके, तो मिडिल पॉइंट पे अगर आप लोग बीड लगाओगे तो आपका हारने का चांसेस ज़्यादा रह जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है। बीटीसी के कॉइन पे जब भी आप लोग ट्रेडिंग करो तो आप लोगों को अप्रॉक्स में बता दूं कि टेन मिनट का तो ग्राफ चार्ट वॉच कर ही लो, उसके बाद आप लोग ट्रेडिंग करो तो ही आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि वहाँ पर आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा हो जाता है एंड वहाँ पर आपको थोड़ा सा नॉलेज मिल जाएगा। क्योंकि जब दस मिनट के अंदर जब यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा अप अप पे चलता है, ठीक है, जब अप पे चलता है ओवरली अप चला जाता है, दस मिनट के बाद आप लोगों को डाउन की तरफ लगा देना है, ठीक है। तब आपका क्या होगा कि हंड्रेड वन परसेंट जो है आपका वहाँ पर जीतने का चांसेस बढ़ जाएगा, क्योंकि मार्केट पे जब ओवरली हाई जंप हो जाता है ना, जब टोटली हाई जंप कर जाता है तो ऑब्वियसली मार्केट पे करेक्शन आता है डाउन सर्किट का, तब आप लोग डाउन पे लगा कर प्रॉफिट निकाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा नॉलेजेबल है, इसको आप लोग अगर एक बार ट्राई करो तो अच्छी तरीके से आप लोग यहाँ पर अच्छा खासा अर्निंग कर पाओगे। ओके, वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आशा करते हैं वीडियो आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा। थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thanks for watching guys and bye.